ठीक है। शुभेंदु गुड इवनिंग। और क्वेश्चन नंबर 34 में डाउट है तो हाँ थोड़ा सा मैं <laughs> जल्दी आ गया। क्वेश्चन नंबर 34 में डाउट है तो पहले 34, 34 ये वाला 34 तो मैंने दिया ही नहीं था भाई होमवर्क, क्या बात कर रहे हो। सर होमवर्क हो गया है, सारे क्वेश्चन होमवर्क कर लिए कि एक्चुअली मुझे समझाना है 34 और 33 और सारे टॉपिक करने हैं। अमन गुड इवनिंग। चलो जी, तो मुझे ये बताइए, मैंने आपको दिया था क्वेश्चन नंबर 33, क्या सभी बच्चों से, वैसे मुझे देना नहीं चाहिए था पर उस दिन जो टारगेट था वो पूरा नहीं हुआ था, तो क्या क्वेश्चन नंबर 33 आपसे बन गया था? एक बार कंफर्म कीजिए, क्वेश्चन नंबर 33 क्या आपसे बन गया था? ठीक है, क्वेश्चन नंबर 33 बन गया था सभी लोगों से। शुभ का कहना सर एक्स लेकर नहीं हो पा रहा है, सेकंड अप्रोच से किया है। अब अभी अभी ठीक है, सब लोगों ने अपने तरीके से किया। मैं आपसे क्या बोल रहा हूं अब सुनोगे ध्यान से। क्या हम लोगों को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आ सकते हैं? यस, तो एमसीक्यूज आ सकते हैं। आपको मैं किसी भी अप्रोच से क्वेश्चन करवा सकता हूं। तो पहला है कि ये क्वेश्चन हमको किस अप्रोच से करना था, सबसे इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट अप्रोच से करना था कि सेकंड अप्रोच से करना था, सबसे इंपॉर्टेंट ये बात है। और ये शब्द है, कुछ बच्चे बोल रहे हैं सर सेकंड अप्रोच से बन गया, तो सर जी सेकंड अप्रोच से ही तो करना था हम लोगों को। लिखा तो है कि हम इस तरह से काम करें कि सच दैट एनपीवी बिकम्स जीरो। ये शब्द क्यों लिखे कि आप सेंसिटिविटी निकालिए प्लांट वैल्यू में, रनिंग कॉस्ट में, सेविंग्स में, such that the NPV becomes zero. क्या कहना चाहता है वो? क्या इन शब्दों से मतलब क्या समझ रहे हो? फर्स्ट अप्रोच से करना है कि सेकंड से करना है कि दोनों से करना है? तो समझ के बोलो, जल्दी आंसर चाहिए। ईशा।
डाउट है। इन शब्दों का मतलब ही है कि आपको एनपीवी जीरो रखना है, बिल्कुल सही, और जीरो रखना है इट मीन्स आपको सेकंड अप्रोच से ही करना है। सर मान लो किसी ने फर्स्ट अप्रोच से किया तो इंस्टीट्यूट कार्ड देगा और आपको जीरो नंबर दे देगा। आपने कितना भी अच्छा प्रेजेंटेशन क्यों ना कर रखा है, मेरी बात समझ, अगर बोला है एनपीवी बिकम्स जीरो मतलब आपको सेकंड अप्रोच से ही करना है। ठीक है सर। सर तो इस क्वेश्चन को कैसे किया, किया जा सकता है और कैसे किया है आपने? आपने जो किया वो भी सही होगा, मैं जो करूंगा वो भी सही होगा। सर इस टॉपिक को इतना क्यों खींच रहे हो आप? क्योंकि यही तो एक टॉपिक है आपके कैपिटल बजटिंग में जो आ सकता है। और अब आज खत्म हो जाएगा हमारा सेंसिटिविटी एनालिसिस और आज ही हमारा स्टार्ट हो जाएगा सिनेरियो एनालिसिस। ठीक है, तो ना पहली बात तो पक्का है कि हम सेकंड अप्रोच से कर रहे हैं। प्लीज अ, अगर हो सकता है, जिसने बनाया है बहुत अच्छी बात है, अगर हो सकता है तो इसको अपनी कॉपी में नोट कर लेना जिन्होंने नहीं, अ, इस तरह से नहीं बनाया होगा। तो देखो मैं क्या करने वाला हूं। सबसे पहला काम है एनपीवी निकालना। अब यार एनपीवी कैसे निकाल सकते हैं सर? एनपीवी ऐसे भी निकाल सकते हैं, आठ हजार सेविंग्स, चार हजार कॉस्ट, तो नेट पहले साल का कितना आ गया आठ हजार, और फोर्टीन माइनस फाइव कितना आ गया इलेवन थाउजेंड। कैश इनफ्लो जिन्होंने कर लिया है वो भी नोट कर ले, अगर उन्होंने मेरी तरह नहीं किया मुझे नहीं मालूम, एक बार देख लो। अभी मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, बच्चों के डाउट्स भी आए थे इस क्वेश्चन में। अगर मुझे निकालना यार प्लांट में कितना पैसा लग रहा है टेन थाउजेंड, पहले साल मेरा नेट कैश फ्लो कितना eight thousand, second year net cash flow कितना इलेवन थाउजेंड, और हमको डिस्काउंटिंग करना है और डिस्काउंटिंग करना और एनपीवी निकालना, तो एनपीवी तो आसानी से निकल जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं है यार। ए भगवान, हाँ मैं देख रहा था कि आप लोगों का ध्यान है कि नहीं। ठीक है, तो चलो नौ हजार, नाइन थाउजेंड, तो फर्स्ट ईयर का आठ, एट थाउजेंड फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे, सेकंड ईयर का नाइन थाउजेंड फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर माइनस टेन थाउजेंड करेंगे तो एनपीवी आ जाएगा। नॉर्मली हम ऐसे ही करते हैं। ठीक है, अब मैं कह रहा हूं कि मेरा एनपीवी निकालने का मेरा दूसरा तरीका, ये काम आने वाला है आगे। मैं एक काम करता हूं ना यार, सेविंग्स का प्रेजेंट वैल्यू अलग निकालता हूं और रनिंग कॉस्ट का प्रेजेंट वैल्यू अलग निकालता हूं। ठीक है, ठीक है, इट मींस मैं कह रहा हूं प्रेजेंट वैल्यू ऑफ savings. Note कर लो, नोट कर लो, काम आएगा। Present value of savings, please note कीजिए, मैं जानता हूं आपने नहीं किया होगा, ऐसे ऐसे ही किया है सर, ठीक। इट मीन्स मुझे मालूम है कि इसका मुझे सेंसिटिविटी निकालना है, इसका भी निकालना है, तो इसका अलग करो, इसका अलग करो, दैट्स इट। तो सर ये हो गया twelve thousand into point nine one seven plus fourteen thousand into point eight four two, ठीक है, ठीक है सर। तो twelve thousand into point nine one seven और fourteen thousand into point eight four two, तो सर ये आ गया हमारा two two seven nine two. This is present value of savings, ठीक है सर। अब क्या करना था इसके बाद? इसके बाद करना था present value of running cost या recurring cost, four thousand into point nine one seven plus five thousand into point eight four two, two two seven nine two, ठीक है निश-, निशांत बिल्कुल सही। Four thousand into point nine one seven M plus five thousand into eight four two M plus M R C. Sir ये आ गया सेवन एट सेवन एट, ठीक है। अब मुझे एनपीवी निकालना है यार, तो देखो अब मैं एनपीवी कैसे निकाल रहा हूँ। NPV is equal present value of savings दो साल का मिलाकर हो गया ये, यस सर, two two seven nine two, ठीक, ठीक है सर। और कॉस्ट कितना है सर? कॉस्ट है minus seven eight seven eight, agree इस बात से? हाँ सर एग्री। और इसमें से माइनस कर देंगे cost of project ten thousand, NPV आ जाएगा। बताओ एनपीवी कितना आ रहा है? Two two seven nine two minus seven eight seven eight minus ten, four nine one four.
हाँ सभी बच्चों का सही है, 4914। सर एनपीवी कैसे भी आता 4914, अगर हम ऐसे ना करते जो आपने किया, अगर हम ऐसे भी करते तो एनपीवी 4914 आ जाता। ठीक है, अब, अब ध्यान से समझना, कुछ ट्रिक बताने वाला हूं और आता है आपको। मुझे सेंसिटिविटी निकालना है प्लांट वैल्यू में, सेंसिटिविटी निकालना प्लांट वैल्यू। अच्छा कर सकते हैं मोनालिसा, इनका कहना मोनालिसा का कि सर इन दोनों को जोड़ के एक साथ ही माइनस कर दीजिए। हाँ, लेकिन मुझे इसमें सेंसिटिविटी एनालिसिस करना है, इसमें भी करना है, इसमें भी करना है, तो जिस जिसमें करना है उसको मैं अलग-अलग लिखा हूं ताकि आपको समझा पाऊं कि कैसे करना। ठीक है सर, चलो जी, अब मुझे साथ, हाँ बिल्कुल सही। अब सुनो, बस मैं यही कह रहा हूं, आखिर सबसे पहले ध्यान से समझना, इसको कितना बढ़ाया जाए, पहले इसका सेंसिटिविटी निकालना है ना। 10,000 को कितना बढ़ा दे, कितना बढ़ा दे कि ये 4910 हट जाए और इसकी जगह 0 आ जाए। कितने रुपए से 10,000 को बढ़ा देना चाहिए कि एनपीवी जो अभी हमारा पॉजिटिव है वो पूरा खत्म हो जाए। सर 4914 से ही तो बढ़ाना पड़ेगा, तो परसेंटेज निकल गया 4914 डिवाइडेड बाय 10,000 इंटू 100। ये आ गया सेंसिटिविटी इन प्लांट। परसेंटेज बताइए, 4914 डिवाइडेड बाय 10,000 इंटू 100, परसेंटेज आ गया 49.14%। दैट्स इट। सभी का 49.14%। इसे सेंसिटिविटी किसमें निकला है? ये प्लांट वैल्यू में। अब सेंसिटिविटी किसमें निकालना है? रनिंग कॉस्ट में। रनिंग कॉस्ट मतलब ये, हाँ सर, अब बाकी सारी चीजें कांस्टेंट। सर रनिंग कॉस्ट में किस बात का डर, बढ़ने का? तो ये है रनिंग कॉस्ट, ये भी कुछ नहीं होगा, इसमें भी चेंज नहीं होगा। ये कितने रुपए से बढ़ा दिया जाए कि एनपीवी जीरो हो जाए? सर 7878 को बढ़ाना है, हाँ कितने रुपए एक्स्ट्रा लिखूं कि बाकी इसमें और इसमें अब कोई चेंज नहीं करना। सर उतना ही तो 4914, यस, तो 4914 डिवाइडेड बाय कितना, 7878 इंटू 100।
सिक्स, नितिन सही है, 62.38% सर, 62.8%। हाँ जी किशन आपका भी सही है, शुभेंदु आपका भी सही। अब लास्ट इसमें निकालना है सेंसिटिविटी, बाकी सब कम रहेगा। सर इसमें से ये माइनस हो रहा, ये माइनस हो रहा, ये क्या चीज है सर? ये है सेविंग्स। तो सेविंग्स कितना रुपए कम कर दिया जाए कि एनपीवी जीरो हो जाए? सर उतना ही तो 4914 तो हो गया फिर तो। 4914 डिवाइडेड बाय 22792 इंटू 100, ये आ गया सेंसिटिविटी। कितना? 4914 डिवाइडेड बाय 22792 इंटू 100, सर 21.56%, 21.56। तो एक ये आंसर है हमारा, एक ये आंसर है हमारा और एक ये आंसर है। हाँ जी केविन आपका भी 21 पर, मतलब सभी का 20। अब, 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 अब काम की चीज है, बताइए कौन सा फैक्टर ज्यादा, सबसे ज्यादा सेंसिटिव है? कौन सा फैक्टर, कौन से फैक्टर को ज्यादा छू नहीं सकते? हाँ प्रेजेंटेशन विल वर्क, यस, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने शॉर्टकट मारा है। जब आईसीएआई शॉर्टकट लगा रहा है तो हम तो यार ठीक है, हम तो कर सकते। कौन सा प्रोजेक्ट ज्यादा डेंजर है, क्रिटिकल है, जिसको ज्यादा छू नहीं सकते? सर सेविंग्स, सेविंग्स अगर कम होता है तो हो जाए, लेकिन 21.56% से ज्यादा कम हुआ तो हम बर्बाद हो जाएंगे। इट मीन्स मोस्ट सेंसिटिव, ये है हमारा क्रिटिकल फैक्टर। थैंक गॉड याद आ गया आप लोगों को। तो सेकंड अप्रोच फर्स्ट अप्रोच का रिवर्स है, हाँ आप ऐसा बोल सकते हो, हालांकि आंसर वही आएगा मुझे ऐसा लग रहा, पर वो अब सेकंड अप्रोच पूछा नहीं। निशांत का कहना है कि सर इसमें एनपीवी का कैलकुलेशन ही मेन है। हाँ जी, देखो यार मैं कैसे जुगाड़ कर रहा हूँ, देखो एक्स लेके भी हो सकता था शुभ मुझे, क्योंकि यहाँ मैं एक्स लेके करवा सकता हूँ, एक्चुअली मुझे रेशो मेंटेन करना पड़ेगा बस, और कुछ नहीं है, वरना यार टाइम लग जाएगा शुभ। तो ना मैं, आप मुझे कॉपी, या मैं आपको कॉपी में सॉल्व करके दे दूंगा एक्स लेकर, तो आपको समझ में आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। बस यहाँ रेशो मुझे मेंटेन करना पड़ेगा, जैसे एक क्वेश्चन में मैंने करवाया था। देवेंद्र गुड इवनिंग। नहीं अभी कुछ मिस नहीं हुआ, अभी आपका होमवर्क ही करवा रहा था मैं।
यहाँ पॉसिबल नहीं है, एक्स लेकर मैं आपको कॉपी में सॉल्व करके बता दूँगा कैसे कर। हो गए क्वेश्चन, आगे बढ़ रहे हैं हम लोग, आगे बढ़ रहे हैं। Yes, question number 34, sensitivity का सर एग्जाम में कैसे करेंगे? शुभेंदु का कहना है एग्जाम में आप ऐसे कर सकते हो, अलाउ है, ठीक है, अलाउ है, कर सकते हो, क्योंकि अगर आप भी देखोगे ना तो एक आध दो क्वेश्चन में उन्होंने ऐसे भी बनाया है अल्टरनेटिव, बाकी इस क्वेश्चन में तो ऐसे ही बनाओगे ज्यादा अच्छा है। हाँ, ये जो मैंने अभी बताया है ना, ये इसको मैं शुभेंदु एक्स लेकर भी बताऊँगा, कॉपी में सॉल्व करके अपलोड कर दूँगा ड्राइव में, तो आपको भी सबको समझ में आ जाएगा। ठीक है जी। हाँ, मैं एन, मुझे बुला देते हैं ना बच्चे यार, मैं एनपीवी के बारे में क्या बोल रहा था सर ये बताइए। मैं जुगाड़ लगा के एनपीवी निकालता हूँ सर। जुगाड़ कैसे लगाते हैं? जब मैं एनपीवी निकाल रहा हूँ तो सबसे पहले देखता हूँ यार किस किस में मांग रहा है, बट ये काम आएगा आपका यार, प्लांट में मांगा तो मैं एनपीवी इस तरह से जुगाड़ करूँ कि प्लांट अलग से दिखे। फिर किसमें मांगा, रनिंग कॉस्ट में, तो मैं रनिंग कॉस्ट को किसी के साथ नेट नहीं करूँगा, मैं ऐसा जुगाड़ करूँ कि रनिंग कॉस्ट अलग से दिखे और मेरा और क्या मांगा, सेविंग्स मेरा अलग से दिखे, इनको मिक्स कर दूँगा। जैसे मुझे, मुझे किसी ने पूछा था सर इसको जोड़ के भी तो कर सकते थे, मैं नहीं जोड़ना चाहता था क्योंकि इसमें भी चाहिए मुझे सेंसिटिविटी, इसमें भी चाहिए, तो इसमें तो सबको मैं अलग अलग कर रहा हूँ, जो जो चीज मुझे चाहिए उसको मैं का प्रेजेंट वैल्यू लेकर मैं अलग अलग करते जा रहा हूँ। बस इतना ही इंपॉर्टेंट था आपके लिए। ठीक है जी सर, चलो आगे चलो, नहीं तो आपका सेंसिटिविटी आज भी खत्म नहीं होगा ऐसा लग रहा है। चलो जी स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, आज की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 34। नेट करोगे तो फंसोगे, कोई शक की बात ही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 34 पे आ जाइए। सबसे अच्छे क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन है, सबसे अच्छे क्वेश्चन सेंसिटिविटी का। CA FINAL ओल्ड सिलेबस से भी पहले ओल्ड सिलेबस है, तब भी ये क्वेश्चन था और बच्चों का फेवरेट क्वेश्चन। पढ़ते सर, पढ़ रहा हूँ, इसमें तो मजा आ जाएगा क्वेश्चन बनाने। The Easy Going Company Limited is considering a new project with initial investment for a product survival. It is estimated that IRR दिया है 16%.
यार सेंसिटिविटी में आईआरआर की जरूरत पड़ती क्यों है? अ, वैसे सब पता कैसे लगेगा, आगे पढ़ोगे तो पता लग जाएगा कि ये सेंसिटिविटी की जरूर, अ, का क्वेश्चन है। पर जब हमने सेंसिटिविटी किया था तो कहीं ना कहीं आईआरआर निकाला था यार, मुझे याद नहीं आ रहा क्यों निकाला था। आईआरआर से आखिर हम क्या पता लगाते थे कि निकाला तो था आईआरआर, क्या करते थे हम आईआरआर का? आईआरआर, आईआरआर कॉस्ट निकालने के लिए सेकंड अप्रोच से। हाँ, आईआरआर से एक बात समझ में तो बिल्कुल आ रही है, हाँ सीओसी बिल्कुल। अगर आईआरआर दिया है तो याद आया हमको आईआरआर क्यों निकालते थे। एक बात तो पक्की है कि यहाँ जो भी सेंसिटिविटी एनालिसिस किया होगा वो कौन सी अप्रोच से किया होगा, सेकंड अप्रोच से, ये बात तो पक्की हो गई। दूसरा, आईआरआर का जब हम सेंसिटिविटी करते हैं तो हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल के हिसाब से करते हैं। हम कहते हैं कि यार कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो भी हो, अगर वो ज्यादा से ज्यादा भी हुआ तो एनपीवी जीरो होना चाहिए, तो आईआरआर पे जीरो हो जाता है। और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है उसको हम कहते थे sensitivity in cost of capital. हाँ सर याद आया, ठीक है। लाइफ कितनी है? पांच साल लाइफ दे दिया है, पांच साल। Financial manager has studied that project with sensitivity analysis. बोले इन्होंने सेंसिटिविटी एनालिसिस कर लिया है। अच्छा सर, हाँ। बोले सेंसिटिविटी एनालिसिस आपको नहीं करना, बोले हम कर चुके। वाह। और आपको इन्फॉर्म किया है कि annual fix cost sensitivity in 7.8416%, annual fix cost is sensitivity कितना है 7.8416%। इसका मतलब वो कहना चाहता है फिक्स कॉस्ट बढ़ेगा तो बढ़ जाए, समस्या नहीं है, पर जो ओरिजिनल फिक्स कॉस्ट है उससे अगर बढ़ता है 7.8416% से तो एनपीवी जीरो हो जाएगा। बोलो मैं सही बोल रहा हूं ना? हाँ, काम आएगा मेरा स्टेटमेंट। सर लिखोगे ना प्लीज सर, लिख दो, बाद में लिखूंगा मैं, बाद में लिखूंगा, समझाऊंगा, अभी तो मैं पढ़ रहा हूं। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल दे दिया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी दिया है 60%, वाओ। और आईआरआर दिया है, आईआरआर दिया है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी दिया है, कुछ तो निकल सकता, कुछ निकल सकता है।
और कुछ इंफॉर्मेशन भी दे रखा है, पीवी रेशियो दिया है 70%, वेरिएबल कॉस्ट दिया है 60 रुपए per unit, annual cash flow दिया है 57.5। ओहो ओहो ओहो, कॉस्ट याद है? हाँ सर, पीवी रेशियो है 70%, वेरिएबल कॉस्ट है 60 रुपए। हाँ, सबका कहना है सर इससे जुगाड़ लगाकर हम क्या निकाल सकते हैं, सीओसी, वो वर्किंग नोट में आ जाएगा हमारा। लेकिन जरा यहाँ भी तो पूछो, कॉस्ट का नॉलेज होगा आपको। प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो दिया है 70% और वेरिएबल कॉस्ट दिया है 60 रुपए। कोई है जो सेलिंग प्राइस पर यूनिट निकाल सकता है? सेलिंग प्राइस पर यूनिट, इसको देखकर मुझे कंट्रीब्यूशन नहीं, मुझे चाहिए सेलिंग प्राइस पर यूनिट। जुगाड़ लगा के कर लो काम। 60 रुपए वेरिएबल, 60 रुपीज वेरिएबल कॉस्ट है, 70% है पीवी रेशियो, मुझे चाहिए सेलिंग प्राइस पर यूनिट। किशन का आंसर है 200, वैजंती का भी 200, नितिन 200। वाह यार, मैं गलत समझ रहा था। कॉस्ट का तो स-, ईशा 200, सभी का 200 है। कॉस्ट का गजब नॉलेज है, ठीक है, सब्जेक्ट ही नहीं है यार, चलो तो कोई बात नहीं। आगे लिखा इग्नोर डेप्रिसिएशन, चलो, और इंपैक्ट ऑफ टैक्सेशन, ये हमेशा बोलेगा डेप्रिसिएशन नहीं लाएगा और टैक्सेशन भी बीच में नहीं लाएगा। किसी बच्चे का शिवांगी 200 है, किसी बच्चे का मालूम है क्या कहना था, सर अगर टैक्स आ गया तो, आज तक कभी टैक्स आया नहीं है, और टैक्स आ गया तो कभी आज तक किसी क्वेश्चन में टैक्स नहीं डाला। किसी बच्चे ने कहा टैक्स आ गया तो क्या करोगे, तो मान लोगे कोई मुश्किल नहीं है, पर अभी वो है नहीं है तो उस मैटर पे बात नहीं करूँ, करवा दूँगा, एक्स्ट्रा क्वेश्चन में डाल दूँगा। सर मांग क्या रहा है, इनिशियल इन्वेस्टमेंट, एनपीवी, एनपीवी, बाप रे बाप। और सुनो फैक्टर भी दे रखा है, 8%, 9%, 10%, ऐसा कुछ कुछ दे रखा है। तो पहला काम क्या करें, पहले जो ऊपर दिया है उसके हिसाब से काम करें। और किसी बच्चे, आप लोगों ने मुझे एक सजेशन दिया कि सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी है 60% और आईआरआर है 16%, 16%, तो हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल निकाल सकते हैं। हाँ, मैं पहले बच्चों का कहना है सर आप इधर उधर की बातें मत कीजिए, आप यहाँ से स्टार्ट करो। नहीं, पहले मैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी निकाल ही लेता हूँ ना, या वर्किंग नोट नंबर 1 से दिक्कत क्या है। वर्किंग नोट नंबर 1 सीओसी निकाल रहा है।
सीओसी सेंसिटिविटी लॉजिक के से चले कि फॉर्मूले से चले? लॉजिक से चले कि फॉर्मूले से चले? सर दोनों से चलते हैं, लॉजिक भी लगाते फॉर्मूला भी लगाते, ठीक। पहले फॉर्मूला लगा रहा हूं, आईआरआर माइनस सीओसी, सीओसी से कितना बढ़ सकता है, डिवाइडेड बाय सीओसी इंटू हंड्रेड। ये फॉर्मूला है, है ना यार, ये फॉर्मूला है कि नहीं है? हाँ सर यही तो किया है आपने, याद करो वो दिन जब आपने सेंसिटिविटी निकाला था कॉस्ट ऑफ कैपिटल में, ऐसे ही तो निकाला था, IRR minus cost of capital divided by cost of capital into hundred. या फिर लॉजिक की बात करो तो लॉजिक ऐसा है यार, कॉस्ट ऑफ कैपिटल को अगर हम 60% से मैक्सिमम 60% से बढ़ा सकते हैं, मैक्सिमम 60% से, तो वो 16% होगा। किसको 60% से बढ़ाऊं कि 16 आ जाए, किस रेट को 60% से बढ़ा दूं कि रेट 16 आ जाए। सिंपल है यार, वैसे भी हो जाएगा। ठीक है sir, cost of capital, cost of capital, cost of capital sensitivity दिया हुआ 60% इंटू हंड्रेड को उड़ा दे रहा हूं, तो यहां पॉइंट सिक्स लिख सकता हूं। सर आईआरआर कितना दिया, 16 माइनस एक्स डिवाइडेड बाय एक्स। हाँ निशिता सही आंसर है 10%, इससे भी उतना ही आ जाएगा। X is equal to 16 divided by 1.60 तो 10%। ठीक है निशिता, वैजंती, सबका ये मैथ्स आपको आता है, इसमें जरूरत ही नहीं। और बाकी सिंपल है यार, कॉस्ट ऑफ कैपिटल 10% को अगर मैं 60% से बढ़ाता हूँ, 10 को मैं अगर 60 से बढ़ाता हूँ तो 16 होगा, कॉमन सेंस से भी काम हो सकता है। और एक वर्किंग नोट बना, वर्किंग नोट नंबर 2, हालांकि इसकी वर्किंग की जरूरत नहीं थी पर फिर भी लिख लो। Selling price per unit, sir selling price per unit Kishan ने शायद लिखकर मुझे बताया था कि सेलिंग प्राइस पर यूनिट कैसे निकालना। Selling price, selling price rupees sixty variable cost है और पीवी रेशियो है सत्तर पर सेवेंटी परसेंट, तो यह जाएगा थर्टी परसेंट, टू हंड्रेड।
ठीक है जी, चलूं आगे। हो गया है, हो गया है, हो गया है, तो आगे चलूं। अब हम मेन मुद्दे की बात कर रहे हैं, अब हम काम की चीजें करने वाले पूरा की। अंश कोई कैलकुलेटर ट्रिक नहीं है, बस इतना है कि जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया ना वैसे ही काम करना है। ठीक है सर, हम स्टार्ट कर रहे हैं। एक चीज और मैं आपको बता देता हूँ, IRR is a rate at which PVCI is equal to PVCO, मानते हो इस बात को? PVCI is equal to PVCO। बस आपको कुछ बातें याद रखना है। सर क्या कहना चाहते हैं? पीवीसीओ निकलता कैसे है सर? पीवीसीओ, पीवीसीओ में का मतलब सर, पीवीसीओ का मतलब है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, और वो कैसे होता है? बोले जब सो एनुअल सीएफएटी है, हर साल का सीएफएटी, उसको अगर हम प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दें तो आ जाएगा। पर रेट हम यहाँ जो यूज करेंगे वो आईआरआर का यूज करेंगे। ये आपको सीए इंटर में बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है, क्योंकि अगर हम आईआरआर वाले रेट से डिस्काउंटिंग करते हैं तो वो जो कैश इनफ्लो आता है वो आउटफ्लो के बराबर होता है। पर एक्चुअल में जब हम एनपीवी निकालते हैं तो हम निकालते हैं पीवीसीआई, और उसमें क्या करते हैं, जो एनुअल कैश इनफ्लो है उसको मल्टीप्लाई करते हैं प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर, लेकिन यहाँ जो यूज करते हैं वो सीओसी यूज करते हैं। याद है ये सीए इंटर में आपको पढ़ाया जाता था ऐसे कि यार अगर आप डिस्काउंटिंग कर रहे हो आईआरआर वाले रेट से तो वो कैश आउटफ्लो ही आएगा।
बस इतनी बात है, क्योंकि अभी मैं पूरा एक्सप्लेन नहीं कर सकता। मुझे ऐसा लग रहा कि ये आपको पता है अच्छे से, मैं यहाँ बेकार में आपका टाइम ही खराब कर रहा हूँ। अगर आईआरआर के रेट से डिस्काउंटिंग करते, इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न से अगर डिस्काउंटिंग करते, तो जो कैश फ्लो को इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न से डिस्काउंटिंग करते तो जो आता है वो आता है कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। पर अगर उसको कॉस्ट ऑफ कैपिटल से डिस्काउंटिंग करें, जो कि हम करते ही है, तो वो जो आता है वो आता है पीवीसीआई। ये पता है आपको। हाँ, इन्वेस्टमेंट आ जाए। बस इन दो चीजों की वजह से हमारा बहुत सारा काम हो जाएगा इस क्वेश्चन। पहले नंबर पे मांग रहा है initial investment. Initial investment, initial investment मतलब क्या मांग रहा है? इनिशियल इन्वेस्टमेंट मतलब present value of cash outflow. It means discounting किससे करोगे सर? डिस्काउंटिंग आईआरआर वाले रेट से करेंगे। आईआरआर तो सर ये आ गया 57,500 इंटू शिवांगी का कहना 3.274। अच्छा ये एनपीवी निकाल रहे हैं, अच्छा आंसर ही आ गया 3.2। आईआरआर का रेट क्या है सर? सर आईआरआर, आईआरआर का रेट है 16%। यस, आईआरआर का रेट है 16% और 16% का क्या फैक्टर दिया हुआ है? यस, फैक्टर दिया तो फैक्टर यूज करोगे, जो दिया है वो यूज करोगे। 3.274, तो मल्टीप्लाई किससे होगा? 3.27। आंसर आ गया, कितना आया आंसर? 57,500 इंटू 3.274, आंसर आ गया रुपीज 188,255।
ठीक है, one eight eight two double five, ठीक है ईशा। अब आगे क्या मांग रहा है सर? आगे मांग रहा है, पहला काम हो चुका है हमारा, बस फर्स्ट काम हो चुका, आगे चल रहा है एनपीवी। एनपीवी तो हमसे नहीं निकलेगा, तो एनपीवी किससे निकलेगा आखिर? तो दूसरा काम कर रहे हैं, दूसरा कर रहे हैं हम एनपीवी। और एनपीवी कैसे निकालते हैं? पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ। डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करना है? एनपीवी में डिस्काउंटिंग कितने परसेंटेज से होगा सर? Fifty seven five hundred into PVAF, कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग होगा? Ten percent, five years, ten percent निकाला है हमने। और सर इसको माइनस कितना कर देंगे इसमें से? माइनस कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट आपने निकाला one eight eight two double five, तो एनपीवी आ गया two nine seven two seven point five, two nine seven two seven point five zero. Amit का कहना sir two nine seven two eight चलेगा कि बिल्कुल चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो दो काम हो गए, यस सर। अब आगे देखते हैं, पॉइंट नंबर टू भी हो गया। सभी का एनपीवी निकल गए हैं ना बच्चों? एनपीवी पीवीसीआई माइनस पीवीसीओ ये तो आता है, क्योंकि अब बहुत इंपॉर्टेंट बात होने वाली है। फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट में सेंसिटिविटी निकालना है। सेंसिटिविटी फिक्स कॉस्ट में सेंसिटिविटी नहीं निकालना, फिक्स कॉस्ट निकालना है भाई, फिक्स कॉस्ट। और फिक्स कॉस्ट का सेंसिटिविटी दिया है seven point eight four one six percentage. Fix cost का सेंसिटिविटी दिया है seven point eight four one one six percent. कोई है जो कुछ सलाह दे सकता है? फिक्स कॉस्ट निकालना, आराम से सोचो कैसे होगा।
Annual fix cost. Nishita का कहना sir sales into PV ratio minus fix cost is equal to profit. Sales कैसे निकालोगे निशांत? सेल्स कैसे निकालो? एक्स लेकर कर सकते हैं, कैसे करोगे? सवाल तो बस यही है ना। एक्स लेकर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, एक्स एक्स प्लस कुछ करके। अभी तो मैं मेन बात है कि मैं कॉन्सेप्ट पे जा रहा हूँ, मैं फॉर्मूले पे नहीं जा रहा हूँ अभी। मैं, मैं ये क्या चीज है, बस ये पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, एक बार मैं रीड करने की कोशिश कर रहा हूँ, उसको लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, और मुझे ऐसा लगा कि जैसे ही मैं लिखूँगा तो आपका दिमाग चल जाएगा। Fixed cost sensitivity is 7.8416%. Eight four one. हाँ निशिता बिल्कुल सही। It means a fixed cost 7.8416% से बढ़ाया जाए एनपीवी जो कि निकल चुका था हमारा। हे भगवान, एनपीवी कहाँ गया? एनपीवी, एनपीवी, एनपीवी 29728 लिख रहा हूँ, 29728। सेकंड अप्रोच ही चल रहा है निशिता, तो सेकंड अप्रोच की ही बात करेंगे हम लोग।
क्या ये बात आपको समझ में आती है? यस सर। अब मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ यार, वैसे तो हम कैसे करते थे सेंसिटिविटी सर, हम ऐसे करते थे ना यार, रफली बोलो तो हम ऐसे करते थे, प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सेल्स लिखते थे minus present value of variable cost लिखते थे minus present value of fix cost लिखते थे, मन से बोल रहा हूँ। तो इज इक्वल टू मान लो सर एनपीवी आ जाता था 29728, ऐसा आ जाता था, ठीक है। मान लो सर ये सर ये कहाँ से आया, नहीं आया कहीं से, पर ऐसा करते थे हम लोग, करते थे। इसका अलग प्रेजेंट वैल्यू करते थे, इसका प्रेजेंट वैल्यू करते थे, इसका प्रेजेंट वैल्यू करते थे, और सर माइनस कॉस्ट भी तो करते थे, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट, यस, और ये निकलता था। हाँ बोलो यार, करवाया हूं, अभी करवाया हूं जस्ट ऐसे ही वाला, सबका इंडिविजुअल मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाला, माइनस कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट किया तो एनपीवी पॉजिटिव है। हाँ sir, sir increase in fix cost divided by previous fix cost is equal to 7.8416%। हाँ सर ऐसा करते थे, बिल्कुल सही। अब मैंने क्या बोला, अब मैंने क्या बोला सुनना, लगाया है आपने फॉर्मूला, सर मुझे ये निकालना है, ठीक है। और मैंने कहा यार इसका सेंसिटिविटी कैसे निकालते थे, याद करो सेंसिटिविटी कैसे निकालते थे। हाँ सर याद है, हम करते थे इधर ऊपर एनपीवी लिख देते थे, हाँ सर याद है, ऊपर लिखते थे एनपीवी 29728 और नीचे कुछ लिखते थे और is equal to into hundred भी करते थे, तो वो सेंसिटिविटी आ जाता था। हाँ याद आ रहा है, कहाँ किया था, अभी किया था थोड़ी बहुत, थोड़ी देर पहले ऐसा कुछ किया था ना एक क्वेश्चन में, हाँ ये याद आया, याद आया। इसी तरह से हम नीचे लिखते थे 4914, अब जिसमें भी निकालना उसको हम नीचे लिखते थे और आंसर निकालते थे। यस, तो जुगाड़ करते, अगर जुगाड़ लगाया जाए, रनिंग कॉस्ट का भी किया था, ऐसी सेविंग्स का भी किया था, यस, क्वेश्चन नंबर 33 में किए थे। तो क्या इसमें नहीं हो सकता कि जुगाड़? उस भाई साहब ने आपको इंटू हंड्रेड करके आपको बता दिया है 7.8416 परसेंटेज, और ये भी आपको पता है, बस ये नहीं पता है फिक्स कॉस्ट निकल सकता है क्या? हाँ सर निकल जाएगा, डिवाइडेड बाय एक्स कर दो ना, फर्क क्या पड़ता है। यस अब होगा।
आ, सर तो क्या किया जा सकता, करते ये जो निकल के आएगा, हाँ एक्स लेके करेंगे। अब मैं मेरा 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 क्वेश्चन मेरा क्वेश्चन ये जो निकल के आएगा वो present value of fix cost होगा टोटल पांच साल का, या एनुअल फिक्स कॉस्ट होगा? बस हाँ यही तो मैं पूछ रहा हूं। ये जो निकल के आएगा टोटल पांच साल की जो फिक्स कॉस्ट है उसका प्रेजेंट वैल्यू निकलेगा कि साल हर साल का एनुअल फिक्स कॉस्ट निकलेगा? तब प्रेजेंट वैल्यू निकलेगा, प्रेजेंट वैल्यू यस, और प्रेजेंट वैल्यू निकलेगा तो एनुअल तो हम निकाल ही सकते हैं। बेहतरीन, मजा आ गया सर। सर और भी बहुत सारे तरीके हैं, मैंने कहा ना सबका अपना अपना तरीका है। फाइव इयर्स का निकलेगा तो फिर उसको तो हम कन्वर्ट कर लेंगे या उसके बाद तो हम एनुअल निकाल ही सकते हैं। Yes sir. Sensitivity in fixed cost is equal to NPV divided by fixed cost into 100। ठीक, हाँ फॉर्मूला लिखकर ही करो, मैं प्रॉपर फॉर्मूला लिखकर करूंगा। सर ये हमको मालूम है, ये सेंसिटिविटी दिया है seven point eight four one six percent into hundred उड़ा दिया मैंने। अच्छा इंटू हंड्रेड तो लिखना पड़ेगा, तो सर इंटू हंड्रेड के बिना कैसे लिख सकते हैं? इसको अच्छे से लिख दूं मैं सर? इसको लिख सकते हैं point zero seven eight four one six. हे भगवान, खुश, ओके खुश है ना यार। मैं गलत, उससे गलती हो गई थी, मैंने यहाँ फिक्स कॉस्ट लिख दिया था, मुझे लिख रहा था present value of fix cost. ठीक है ठीक। और एनपीवी तो निकल गया था यार हमारा, एनपीवी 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 आया था two nine seven two eight या seven two seven point five, two nine seven two seven point five zero. और डिवाइड किससे करेंगे? डिवाइड करेंगे एक्स से। X is equal to two nine seven two seven point zero divided by point zero seven eight One six, three seven nine one zero six, three seven nine one zero six. हाँ, अंश, ईशा, सभी का आंसर 379106। पर सच्चाई आप भी जानते हो, ये present value of fix cost, और present value of fix cost is equal to annual fix cost to present value annuity factor, और सीओसी से करना डिस्काउंटिंग, कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ही होगा निशांत, बिल्कुल सही, डिस्काउंटिंग तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल से ही होगा। ठीक है सर, सर इसी को डिवाइड कर देते ना, डिस्काउंटिंग कर देते, एक ही तो बात है। हाँ पर मैं कह रहा हूँ चलो यार छोटी शुरू से लेकर करते। तो यार ये आ गया 379106 एनुअल फिक्स कॉस्ट, ये हो गया एक्स, और पीवीएफ 10% के हिसाब से फैक्टर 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 3.791, 3.791, तो x is equal to, x is equal to कितना आएगा? <clears throat> 1 लाख रुपए, राउंडेड ऑफ करके बोल देना, 1 लाख रुपए। बेहतरीन। अगर इस क्वेश्चन में कुछ जान थी क्वेश्चन की, तो सर क्वेश्चन की जान कौन थी? जान थी एनुअल फिक्स कॉस्ट। ये था बेटे मजे की बात, ये बहुत मतलब सर समझ लो कि एनुअल फिक्स कॉस्ट के बिना ये क्वेश्चन अगर ये ना दिया हो तो क्वेश्चन बिल्कुल अधूरा है। बहुत अच्छा पॉइंट पूछा। हम्म। ठीक है, चलो जी आगे चल रहा है। बहुत इसमें हमने ज्यादा टाइम लगाया, इसमें टाइम लगना था सर। और भी तो तरीके हो सकते, हो सकते हैं, मैं मना नहीं कर रहा हूं, मैं खुद एक्स वैक्स लगाकर एक्स एक्स प्लस पर लॉजिक के साथ मैंने आपको ये समझा दिया। ठीक, इनिशियल इन्वेस्टमेंट हमारा हो गया है कि यस सर, एनपीवी हो गया है कि एनुअल फिक्स कॉस्ट हो गया है।
Estimated annual units of sales. हाँ जी, क्वेश्चन की भी जान होती है और पक्का फिक्स कॉस्ट जान है क्वेश्चन की। अभी आगे चले, अब आपका जवाब चाहिए। Estimated annual units, units number of units पूछ रहा है, नंबर ऑफ यूनिट्स। सर सुनो, नंबर ऑफ यूनिट्स निकल सकता है कि यार? निशांत का कहना 379106 आएगा, बट 1 लाख कैसे होता है वो मालूम नहीं था। हाँ बात सही है, वो मैंने मालूम है कैसे किया था निशांत, देखो ना ऐसे ही किया था मैंने, इस तरह से उसको किया था। ठीक है सर, ठीक है, बाकी एक क्वेश्चन में और समझ में आ जाए। मैं यहाँ था, क्वांटिटी पूछ रहा है, क्वांटिटी। सर क्वांटिटी कैसे निकाले? क्या मुझे सेलिंग प्राइस पता है पर यूनिट? या सर 200 है। क्या मुझे वेरिएबल कॉस्ट पता है? यस सर 60 रुपए है। क्या मुझे फिक्स कॉस्ट भी पता है? यस सर 1 लाख रुपए है। क्या मुझे इन सबको माइनस करने से कैश फ्लो पता है? यस सर 57,500 है। सबके सब बच्चे चार्टर्ड अकाउंटेंट है मेरे सामने, सीए लोग हैं, ना जाने कितना प्रैक्टिस किया है। बस ये पर यूनिट है और ये टोटल में है। तो सर इसको अगर हम क्वांटिटी से मल्टी, हाँ अमित बिल्कुल सही, क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर दे इसको, माइनस एक लाख करे तो 57,500 तो आ ही जाएगा। अमित का आंसर है 1125 यूनिट्स। बस यही काम करना था। इट मीन्स मुझे निकालना estimated annual units of sales. Point number कौन सा कर रहा हूँ? 4। Estimated annual units of sales. Quantity, हाँ सही। सेलिंग प्राइस कितना है? 200। वेरिएबल कॉस्ट कितना है? वेरिएबल कॉस्ट कितना? 60। माइनस फिक्स कॉस्ट कितना है? 1 लाख। मैं कोई इक्वेशन नहीं लिख रहा हूँ यार, ये क्या इक्वेशन लिखो बच्चों टाइप का। Is equal to cash flow कितना आ गया? 57,500। तो क्वांटिटी निकाल लेते हैं। Quantity is equal to 157,500 divided by 140।
तो 1125 यूनिट्स सही है शिवांगी। ठीक है सर, ये भी काम हो गया। आज भी यहाँ बहुत मौसम खराब है, बारिश हो रही है बहुत तेज, जितना जल्दी हो सकता है खत्म करते हैं वो ज्यादा अच्छा। पॉइंट नंबर फोर फाइव तैयार हो सर? ब्रेक इवन, ओहो बीईपी, बीईपी मांग रहा है, बीईपी ब्रेक इवन पॉइंट्स। हाँ जी यार, मौसम पढ़ने नहीं देता, बहुत दुख होता है। बीईपी निशांत का आंसर है 715। अ, सर यूनिट्स को राउंडेड ऑफ कर सकते हैं या फ्रैक्शन में भी, फ्रैक्शन में भी काम हो सकता है। मेरे ख्याल से आईसीएआई यूनिट्स फ्रैक्शन में कर रहा है। इट मींस बीईपी निकालना आता है सब लोगों को। यस सर, बीईपी। और सर बीईपी का फॉर्मूला है BEP, BEP fix cost divided by contribution per unit. ये तो यार बच्चा बच्चा जानता है। हाँ, फिक्स कॉस्ट कितना है sir? Fix cost, fix cost है फिफ्टी सेवन फाइव हंड्रेड और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट कितना आया था? दो सौ माइनस साठ, एक सौ चालीस, वन फोर जीरो। तो आंसर आ रहा है seven one four point two eight five units. Sir units fraction में लिख सकते हैं क्या? लिख सकते हैं, हमारे एसएफएम में सब अलाउ है। हम तो शेयर्स भी फ्रैक्शन में लिखेंगे, शेयर्स भी फ्रैक्शन में रहेगा, तो फिक्स फ्रैक्शन में। सर फिक्स कॉस्ट आप ना, आप लोग ना होना तो मुझसे काम नहीं होने वाला। एक कैसे पढ़ाऊँगा स्टूडियो रिकॉर्डिंग, मुझे समझ में नहीं है। थैंक गॉड बचा लिया। अरे सुनो यार, मुद्दे की बात है, आंसर तो सही था ना यार, भावनाओं को समझना चाहिए। ठीक है सर, क्वेश्चन खत्म करें। हाँ आंसर सही था मेरा, हो गया ये क्वेश्चन खत्म। सेंसिटिविटी के दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, दो में से एक क्वेश्चन मैं होमवर्क दूँगा और एक क्वेश्चन आईसीएआई मेरी भावनाओं को समझ चुका हूँ, मैं सीए बन चुका हूँ, अब आपकी बारी है। ठीक है, ओके सर, ओके सर। तो दो क्वेश्चन बाकी है, दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन खत्म हो गया। अब दो क्वेश्चन, एक आपको होमवर्क दूँगा मैं और एक क्वेश्चन मैं करवाऊँगा।
आंसर मैं बताऊँगा पक्का। टारगेट, आज का टारगेट पूरा करते हैं, आज का टारगेट है दो, आज सेंसिटिविटी खत्म करना है हम लोगों को, ठीक है सर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे आइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव हमारे सेंसिटिविटी का लास्ट क्वेश्चन है। ये टॉपिक फिर अगर देखा जाए, हाँ ये सारी बातें मैं करूँगा, पहला मेरा टारगेट खत्म करूँगा। बारिश हो रही है, मैं पढ़ा रहा हूँ, मुझे पता नहीं कब तक मैं आपके यहाँ साथ में हूँ। ये क्वेश्चन हम लोगों को खत्म करना है, ठीक है। पार्ट फर्स्ट फिर से एक बार वापस समझा तो फर्स्ट पार्ट मैंने क्या करवाया था, पार्ट वन याद। आप इसकी तो बात नहीं कर रहे हो जो मैंने करवाया था, ये वाला आईआरआर वाला, मेरे ख्याल से इसमें तो कोई डाउट नहीं आना चाहिए। बस और तो कुछ करवाया नहीं। सीओसी वाला, अच्छा वो जो वर्किंग नोट बनाया था मैंने, ये वाला वर्किंग नोट, वर्किंग नोट की बात कर रहा हूँ। देखो सीधी सी बात है यार, आईआरआर कितना दिया है सर? आईआरआर दिया है सिक्सटीन परसेंट, आईआरआर दिया है सिक्सटीन परसेंट। और सेंसिटिविटी में हम करते क्या है, हमारा जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है उसको कितने परसेंटेज से बढ़ा सकते हो। यस का कहना फिक्स कॉस्ट वाला एक बार फिर से समझा दो। आ, फिक्स कॉस्ट वाला भी मैं, मैं सारी चीजें फिर से समझा दूँगा, पर मुझे यहाँ क्लास थोड़ी सी आगे चलानी पड़ेगी, फिर से वापस समझाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा फिक्स कॉस्ट वाला। आ, यश, आ, मैं आपको प्लीज़ इस क्वेश्चन के लिए, मैं आपको जैसी क्लास खत्म होती है मैं कॉल करके समझा दूँगा फिक्स कॉस्ट वाला, यहाँ मुझे वापस सारी चीज़ें एक्सप्लेन करा, करना पड़ेगा बस। तो मैं आपको कॉल करूँगा पर्सनली, मैं आपसे बात कर लूँगा फिक्स कॉस्ट के लिए। हाँ मैं क्विक रिवीजन करवा दूँगा, मैं आपसे डिस्कस कर लूँगा, कॉल करके डिस्कस कर लूँगा, कोई दिक्कत। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे आते, पहले ये क्वेश्चन खत्म करते ना तो हमारा सेंसिटिविटी खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सभी लोग आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, मैं पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूँ क्वेश्चन। लिखा उन्नत लिमिटेड। सर ये क्वेश्चन, अ, जितने भी करवाए हैं आपने, या मैंने नंबरिंग नहीं किया है, पर ये आपके स्टडी मैट के क्वेश्चन है। लिखा Unnat limited is considering investing, कितना रुपया लगाना, पचास लाख।
तो सर प्रोजेक्ट में पैसा लगाना है पचास लाख। एक रूल्स अगर आप समझोगे ना मेरी बात को, एक रूल्स, तो रूल्स ये है कि जितने CAPITAL BUDGETING के क्वेश्चन है, बड़े क्वेश्चन है, जिसको पढ़ने में ह-, बहुत सारी चीजें दी होती है, उसको कभी भी जब, जब भी मैं पढ़ता हूँ तो लिखते हुए करता हूँ। मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, अगर आप लिखते हुए करोगे ना तो बार-बार इधर देखना नहीं पड़ेगा, यहीं से देख के हमारा काम हो जाए। अपनी कॉपी में भी ऐसे लिखते हुए करोगे तो दिक्कत नहीं होगी। और लाइफ कितना दिया? पाँच साल, ठीक है। स्क्रैप वैल्यू है नहीं है, और नंबर ऑफ यूनिट्स दिया है दो लाख। और इसके अलावा produce and sold each year, selling price दिया है तीस रुपए, और sir it is expected that variable cost दिया है सोलह रुपए पचास पैसे, सिक्सटीन पॉइंट फाइव, और फिक्स कॉस्ट भी दे दिया भाई, फिक्स कॉस्ट दिया है दस lakh, ten lakh per annum. Cost of capital दिया है ट्वेल्व परसेंट, और एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ रिस्क दिया है कितना, ट्वेंटी परसेंट। इसको छूना भी मत, इसको मैं करवाऊँगा, इसके चक्कर में मत पड़ना, भूल जाओ कि ये कहीं कुछ लिखा है, प्लीज आप भूल जाइए कि ऐसी कोई लाइन भी लिखी हुई है, ठीक है। You are required to measure the sensitivity of project net present to change in the following project variables. Sensitivity निकालना है सेलिंग प्राइस में, सेल्स वॉल्यूम में और वेरिएबल कॉस्ट में। पॉइंट नंबर डी अलग चीज है, पॉइंट नंबर डी के विषय में मैं आपको समझाऊँगा, ये अलग है, ठीक है। सेंसिटिविटी निकालना है तो हमारे पास एक तो एनपीवी तो निकालना पड़ेगा, इसमें कोई शक की बात नहीं है। इस पर सवाल ये है कि किस अप्रोच से करने के चक्कर में हो, यहाँ कुछ भी पता नहीं है कि किस अप्रोच से करना है, किस अप्रोच से करने के चक्कर में हो, बस इतना बताओ, फर्स्ट कि सेकंड। अभी तक जितने क्वेश्चंस मैंने इंस्टीट्यूट के देखे हैं वो सेकंड अप्रोच ही फॉलो कर रहा है, अधिकतर सेकंड अप्रोच फॉलो कर रहा है। आप फर्स्ट से भी कर सकते हो, तो सर फर्स्ट से करे तो कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं, पर मेरी बात समझो, अधिकतर सेकंड अप्रोच ही फॉलो कर रहा है। तो पहले एनपीवी तो निकालते सर, फिर सोचते हैं। यस, तो लिखोगे कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी। तो मैं भी आपको अगर सजेस्ट करता हूँ सर टाइम लगेगा, फर्स्ट में तो टाइम लगेगा, सेकंड में तो फटाफट से हो जाएगा, सेकंड में फटाफट से होगा, पता भी नहीं लगेगा। पहले एनपीवी तो निकालते हैं ना यार, फिर सोचेंगे। पर एनपीवी निकालने का मेरा तरीका अब अलग रहेगा। सेलिंग प्राइस है, यूनिट्स है और वेरिएबल कॉस्ट है, कुछ जुगाड़ करके ही करूंगा मैं। हाँ सर क्या जुगाड़ करोगे, देखो ना मैं कैसे करता हूँ। तो पहला काम करें कैलकुलेशन ऑफ एनपीवी। सेलिंग प्राइस कितना, तीस, थर्टी, वेरिएबल कॉस्ट कितना है सिक्सटीन पॉइंट फाइव, ठीक है सर। नंबर ऑफ यूनिट्स कितना है दो lakh, into present value factor कितना परसेंट है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ट्वेल्व परसेंट, पाँच साल, one divide one point one two, एक दो तीन चार पाँच G T, three point six zero five, ठीक है सर। माइनस इसके अलावा दस लाख है, into three point six zero five minus cost of project कितना है पचास lakh is equal to NPV आ जाएगा। मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, काश आपके समझ में आ जाए तो मजा आ जाए। Sir thirty minus sixteen point five, contribution आ गया सर थर्टीन पॉइंट।
Point five zero into two lakh into three point six zero five. तो सर ये यूनिट्स आ गया seven lakh twenty one thousand units minus दस lakh into three point six zero five. ये आ गया present value of fix cost three six zero five thousand minus fifty lakh, तो एनपीवी आ जाएगा। हाँ बिल्कुल, बाद में दिक्कत नहीं जाएगी। मुझको पता था, मालूम है क्या क्या पता था कि यार मुझे अलग अलग चीजें लगेगी। कैसे पता लगा ये मालूम है? ये काम हमने पहला क्वेश्चन जब करवाया था ना मैंने सेंसिटिविटी का, पहला एग्जांपल की बात नहीं करो, तब भी मैंने यूनिट्स का ऐसा कुछ प्रेजेंट वैल्यू किया था और हमारा जुगाड़ हो गया था, याद है वो क्वेश्चन? हाँ सर। और अगर देखोगे ध्यान से तो सेल प्राइस मुझे मालूम है और सेल्स वेरिएबल कॉस्ट, तो कंट्रीब्यूशन से जुगाड़ लगाएँगे इसमें हम लोग। हाँ, और सेल्स वॉल्यूम हो जाएगा, हो जाएगा सर, मजा जाएगा। एनपीवी आया कि बच्चों का? Yes, NPV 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 कितना आया? कोई एक बार फिर से कंफर्म करेगा? मेरे पास मुझे वापस कैलकुलेटर चलाना पड़ेगा और मुझसे कैलकुलेशन मिस्टेक कुछ ज्यादा ही हो रही है आज, तो प्लीज कोई एनपीवी बता देगा। वन वन कितना आया था यार? One one two eight five double zero. Done. Thank you, thank you so much, thank you Rashika, thank you Nishant. अब चले आगे, अब हमारा काम स्टार्ट हो रहा है। अब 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 मेरी जरूरत नहीं पड़नी चाहिए अगर मैं कहूं तो। Sensitivity in selling price, sir X मान के कर लेंगे, बिल्कुल सही। इट मीन्स मैं एक्स कंट्रीब्यूशन को मालूम है क्योंकि मैंने बताया था सर सेलिंग प्राइस में जितने का चेंज होगा, एनपीवी उड़ाना है हमको। हाँ सर, तो सेलिंग प्राइस में जितना चेंज होगा उतना ही तो कंट्रीब्यूशन में होगा, उतने ही रुपए का। हाँ सर याद आया, तो हम इसको इसको एक्स मान के कर, काम कर लेंगे। सर मतलब कैसे करेंगे जरा समझाओगे? इसको मैं एक्स मान लेता हूं, तो x into seven lakh twenty one thousand minus three six zero five thousand minus fifty lakh is equal to zero. ठीक है, तो निकाल लेते एक्स का वैल्यू। हाँ sir, x is equal to fifty lakh plus three six zero five thousand divided by seven lakh twenty one thousand, eleven point nine three, eleven point nine three. इसका मतलब समझ रहे हैं मैं आ रहा हूँ सर, तेरह रूप थर्टीन पॉइंट फाइव जीरो है हमारा कंट्रीब्यूशन। अगर गिरेगा कंट्रीब्यूशन तो कितना, कितना दिक्कत नहीं, इलेवन पॉइंट नाइन थ्री तक कम हो सकता है। मतलब इतना ही तो सेल्स में भी चेंज कर सकते हैं ना, उससे ज्यादा नहीं। मतलब सेंसिटिविटी इन सेल्स, सीधा सीधा करूं समझ में आ जाएगा। हाँ sir, sensitivity in selling price thirteen point five zero minus eleven point nine three, confuse मत हो जाना भाई, one point five six divided by thirty into hundred. Confuse तो नहीं हो जाओगे सर आप सेंसिटिविटी इन कंट्रीब्यूशन तो नहीं निकाल रहे हो? मेरे ख्याल से सब समझदार बच्चे हैं। अगर कंफ्यूजन लग रहा तो पहले वन पॉइंट फाइव सिक्स निकालो, इन दोनों का बीच का डिफरेंस, और उसके बाद one point five six divided by thirty करो, एक ही बात। परसेंटेज कितना आ रहा है? Thirteen point five minus eleven point nine three divided by thirty into hundred, five point two three percentage, five point two three percentage सबका सही है। बस मैं आपसे क्या बोल रहा हूँ, मेरी बात समझो। बच्चे क्या लेकर आते थे किसी जमाने में जब ये क्वेश्चन था, तो बच्चे ने, बच्चों लोगों ने मुझसे एक ही बात कहा कि सर ये आपने गलत किया है।
आपने नीचे थर्टी कैसे ले लिया? ये तो पहली बार देख रहे हैं, ऐसा होता है क्या? एक्चुअल में तो हमको नीचे ये बेटे आप काश मेरी फीलिंग समझ पा रहा हूँ, मैं वो ये दिखाना नहीं चाहता था, मुझे इन दोनों का डिफरेंस लेना है। मैं ये बताना चाहता था कि देखो कंट्रीब्यूशन में जितना चेंज हो रहा है उतना ही तो सेलिंग प्राइस में चेंज होगा। हाँ वही बात है। एक्चुअली मैंने मैं, मैं ना लिखना नहीं चाहता था, ये मेरी गलती है। मैं कहता कौन लिखे यार बार बार चीजें, प्लीज आप लिख लेना। एक्चुअली मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये जो डिफरेंस है ना, ये जो कम हुआ है ये कंट्रीब्यूशन में कम हुआ है, पर सच्चाई यह है कि इतना ही कंट्रीब्यूशन में नहीं, इतना ही सेलिंग प्राइस में कम हुआ है। ठीक, बस बाकी और कुछ नहीं। तो लास्ट में जब बच्चे कॉपी लेकर चले जाते फिर वापस आते तो मुझे बोलते सर ये तो गलती किया आपने, ये तो गलत है। ये गलत नहीं है, शॉर्टकट मारा है। ठीक है सर, अभी क्या करना, आगे काम करें। हाँ सर, सर क्या काम करे, सेल्स वॉल्यूम में निकाल सकते पर वेरिएबल कॉस्ट में तो हो जाएगा ना यार, भाई इतना ही तो रखना है। कितना आया था 1.53 डिवाइडेड बाय बस वेरिएबल कॉस्ट कर लेंगे, वैसा भी हो जाएगा। हाँ सर, सर सब सेल्स वॉल्यूम में निकाल लेते ना पहले, वैसे निकालो। तो सेंसिटिविटी इन सेल्स वॉल्यूम मतलब एक्स किसको रखना पड़ेगा इस बार, एक्स वॉल्यूम को रखना पड़ेगा। हाँ वेरिएबल को आपको हाँ सेंसिटिविटी का तो ये प्रॉब्लम है, लिमिटेशन है, वो बोलता है एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज होगा। अगर आप सेलिंग प्राइस में चेंज करते हो तो कर लो, वेरिएबल कॉस्ट सेम रहेगा, वेरिएबल कॉस्ट में चेंज नहीं होगा। Sensitivity in sales volume point number B करने जा रहा हूं। अल्टरनेटिव आप एक्स लेकर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। सर ये 13.5 ठीक है, इनटू ये एक्स है, इनटू सेल्स वॉल्यूम का एक्स माना। थैंक यू निशा, आप निकल चुके हैं, सबका निकल गया भाई, मैं ही पीछे रह गया यार, मैं कैसे पीछे रह सकता हूँ आप लोगों से। Minus three six zero five thousand.
into this minus minus three six zero five thousand minus three lakh is equal to zero. X का वैल्यू, हे भगवान बहुत ज़्यादा स्पीड है, फाइनल आंसर भी निकाल लिया उन्होंने। खैर कोई ये बता दो यार कि कितना आया था फिक्स कॉस्ट, आपकी नोट्स तैयार नहीं होगी। Sir fifty lakhs plus three six zero five thousand divided by thirteen point five, तो सर यूनिट्स आई थी six three seven four zero seven point four one. तो सर फाइनली आ गया सेंसिटिविटी कितना था सर, सात lakh seven lakh twenty one thousand, seven lakh twenty one thousand minus six three seven four zero seven point one divided by seven lakh twenty thousand hundred, तो परसेंटेज आ गया eleven point five nine percent. ठीक है, point number C, sensitivity in variable cost per unit. बिल्कुल सही बोल रहे हैं, जो कंट्रीब्यूशन में आएगा वही वही। तो सर सीधा बोलो ना यार, क्यों इतना टाइम बर्बाद कर रहे हो? इन दोनों के बीच का difference divided by variable cost, कोई फर्क नहीं पड़ता। राउंडेड ऑफ का मेरे पास आंसर शीट आई हुई है। बच्चों का, बहुत सारे टीचर्स का ये कहना होता है या बच्चों का ये कहना होता है यार हमने पॉइंट या राउंडेड ऑफ नहीं किया था या पॉइंट की वजह से नंबर काट दिया गया था, लेकिन सच्चाई ये नहीं है यार, सच्चाई ये नहीं है। पता नहीं किसी एक आध बच्चे का कट गया है और वो आईसीएआई को गाली दे रहा है, वो अलग बात है। सच्चाई ये है कि अगर आपने लिखा है तो आपको नंबर मिलेगा। सर ये बताइए कि 3.50 इंटू 3.605 क्यों नहीं किया गया?
किस चीज की बात, चार डेसिमल प्लेसेस तक मेंशन होता है पेपर में, पेपर में दिया रहेगा फैक्टर तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी, मैं यहाँ ये वाला निकाल लूं, इसके बाद आपके डाउट्स ले लेता हूँ। तो sensitivity in variable cost, variable cost का जो डिफरेंस आया था वो कितना आया था sir? Thirteen point nine point five two percent Isha का आंसर आ गया है। Thirteen point five minus eleven point nine three, one point five seven आ रहा है क्या सर? वन पॉइंट फाइव सेवन। और वेरिएबल कॉस्ट कितना है per unit? Sir variable cost है sixteen point five zero. Answer आ रहा nine point five two percentage, बिल्कुल सही। इसको एक्स लेने की बात कर रहे हो अंश, शायद आप सेल्स वॉल्यूम, मैंने इसको एक्स लिया, आप कह रहे हो कि इसको एक्स लेना है, आप इसको एक्स ले सकते हो तो फिर आपको इसके हिसाब से काम करना पड़ेगा। आज तो शुभ बारिश हो रही है अब बहुत तेज, वो तो क्लास चल रही है, किस्मत अच्छी है। तो जूम मीटिंग के लिए मैं आपको टाइम बताऊंगा, आज ही बताऊंगा कि, और आज मैं आपको लिंक भी शेयर कर दूंगा जूम मीटिंग का, पर आज का नहीं हो पाएगा, वो कल ही हमको मैनेज करना। चलो जी, यहां तक काम हो चुका है। यस, अब जो बचा हुआ वो ये वाला पॉइंट बचा है जिसपे मुझे डिस्कस करना। लास्ट पार्ट तो अलग ही है। यस, लास्ट पार्ट ही तो समझना है भाई। लास्ट पार्ट जरा देखते हैं, सिनारियो एनालिसिस नाम है, सिनारियो एनालिसिस, जरा सुनना ध्यान से। सिनारियो एनालिसिस कुछ है नहीं है, बिल्कुल सिंपल है, पर एक बार पढ़ते तो है कि है क्या। तैयार हो? पहले लास्ट पार्ट कर ले फिर बात करेंगे।
On further investigation, it is found that there is a significant chances that expected sales volume of 2 lakh units per year will not be achieved. ओहो, उनका कहना यार देखो सब कर लिया आपने, एनपीवी निकाल लिया, सेंसिटिविटी कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन एक बात हम बताना भूल गए, तो पता नहीं हमको ऐसा लग रहा है कि 2 लाख यूनिट्स बनाकर बेच भी पाएँगे कि नहीं बेच पाएँगे। हमने कहा और आगे बताइए। बोले आगे ऐसा है, सेल्स मैनेजर को ऐसा लग रहा है, सजेस्ट किया कि सेल्स वॉल्यूम डिपेंड करता है किस पर, सिनेरियो पर, इकोनॉमिक्स पे। अच्छा, बोले हाँ। बोले इकोनॉमी अगर पुअर रहा, आने वाले दिनों में पुअर रहा, तो बोले हम भी बर्बाद हो जाएँगे और यूनिट्स 2 लाख नहीं बिक पाएगी, one lakh seventy five thousand units बिक, ठीक है। अगर 1 लाख, एक सिनारियो ये बना, एक सिनेरियो ये बन गया कि यार ऐसा मान के चलो, एक सिनेरियो बोल रहा हूं कि आने वाले पूरे दिनों में इकोनॉमी पुअर ही रहेगी, तो कितना यूनिट्स बेच पाओगे, one lakh seventy five thousand units. तो मान लो कि 1 लाख से, मतलब बुरा से बुरा होगा क्या, वन लाख सेवेंटी फाइव, तो मान लीजिए कि one lakh seventy five thousand units ही बिकेगी, उसके हिसाब से आप एनपीवी निकाल लीजिए, निकाल लेंगे। तो हमें इस सिनारियो से क्या निकालना पड़ेगा, एनपीवी। और फिर अगर 2 लाख यूनिट्स बिकी तो हमने एनपीवी ऑलरेडी निकाला हुआ है। एक सिनारियो ये हो गया, एक सिनारियो हो गया गुड, उसके हिसाब से एनपीवी निकाल लेना। तो कितना एनपीवी निकालोगे, 3 एनपीवी निकालो। और उसके हिसाब से आपको क्या निकालना, आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है और आपको इससे डिसीजन लेना है कि हमको एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना। निकल सकता है। तीन अलग-अलग सिनारियो से आपको एनपीवी निकालना है और डिसाइड करना है कि हमको प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना। ठीक है सर, काम हो सकता है, चलो करते हैं। क्या हमारे पास इक्वेशन ऑलरेडी बनी बनाई है? हाँ बोलो ना यार। हाँ सर, इक्वेशन तो ऑलरेडी बनी बनाई है। इक्वेशन लास्ट पार्ट इजी नहीं, लास्ट पार्ट के लिए कुछ समझाना है मुझे। हाँ सर, इक्वेशन तो ऑलरेडी बनी बनाई है और ये दिख रही है आपको इक्वेशन। हाँ सर, तो बस आपको करना क्या है, यहाँ यूनिट्स में चेंज करते जाना है। यहाँ क्या करना है, कभी कितना करना, 1 लाख, 2 लाख वाला तो है ही सॉल्व, और एक वाला क्या करना, टू लाख ट्वेंटी। तो तीनों अलग अलग सिनारियो में हमको एनपीवी निकालना है। ठीक है, इसको वैसे मालूम है क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है सिनेरियो एनालिसिस। अगर मैं कहूं कि मुझे टोटल मिलाकर इस टॉपिक में 4 चीजें पढ़ाना था, पहला सेंसिटिविटी हो गया खत्म, दूसरा सिनेरियो एक ही क्वेश्चन है, तीसरा करवाना है सिमुलेशन, और चौथा करवाना है डिसीजन ट्री। पहले डिसीजन ट्री होगा फिर सिमुलेशन होगा, खत्म। आओ सर, बातें कम काम ज्यादा। सबसे पहले काम क्या करें, हम करते हैं एनपीवी निकालते हैं।
पहले क्या बोल रहा है, पहले पुअर, पहला सिनारियो, तो सिनारियो ना लिखकर, क्योंकि वो सिनारियो एनालिसिस में करना, सीधा पुअर लिख दे के इकोनॉमी पुअर। तो एनपीवी बताइए, एनपीवी पहला वाला मैं लिख देता हूँ, ये नहीं थर्टीन, अ, थर्टीन पॉइंट फाइव, तो thirteen point five to one lakh five thousand into three point six zero five, three point five minus three six zero five thousand, three six five thousand minus NPV चाहिए मुझे। एनपीवी, एनपीवी कोई है इसका कैलकुलेटर स्पीड से चलता हूँ। एनपीवी 88188 प्लस नेगेटिव है sir, negative, thank you Chandrika, minus one eight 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 one eight ले लेते हैं, चल जाएगा। सही है नितिन, ठीक। पुअर सिनारियो हो गया, उसके बाद नॉर्मल सिनारियो या नॉर्मल इकोनॉमी। नॉर्मल का मतलब सर 2 लाख यूनिट्स, और क्या उसका हमने ऑलरेडी एनपीवी निकाल लिया है? यस, टाइम पास नहीं करेंगे। और उसका ऑलरेडी एनपीवी निकाल लिया है, और एनपीवी कितना आया है था उसका, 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 उसका एनपीवी निकाल चुके।
One one two eight five double zero, one one two eight five double zero. और इसके बाद गुड आंसर तो गुड सिनारियो का भी निकाल चुके, वन वन, हे भगवान। नितिन एक बार आंसर चेक करोगे, ग्यारह लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ, ग्यारह लाख अट्ठाईस हजार पाँच सौ तो इसका है भाई। गुड का आ गया two three four five one double eight, two three four five double eight. Exam में भी कर सकते हो, इतना बड़ा क्वेश्चन है, एग्जाम में अलाउ है यार, एग्जाम में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं जाएगी, नहीं तो फिर आपको नॉर्मली करना है। एग्जाम में कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। हाँ नितिन मैं समझ गया था, मैं समझ गया था नितिन कि आपका जो आंसर है वो गुड का निकला है कर। एनपीवी और प्रोबेबिलिटी, एक एनपीवी आया था minus eight eight one eight, probability is point three, thirty percent. दूसरा एनपीवी आया था one one eight five two, probability कितनी सिक्सटी परसेंट। और एक एनपीवी आया था two three four five one eight और इस प्रोबेबिलिटी।
चलो जी, अब सुनोगे मेरी बात को ठीक से। अब वक्त आ गया है कि मेरी बात सुनना पड़ेगा, ध्यान से सुनना पड़ेगा मेरी बात, मैं जो बोलने जा रहा हूँ। क्या प्रोबेबिलिटी है, सुनना ध्यान से, नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, नेगेटिव एनपीवी आने के कितने चांसेस है, कितने परसेंटेज चांसेस है कि हमको प्रोजेक्ट रिजेक्ट करना पड़ सकता है, क्या प्रोबेबिलिटी है कि एनपीवी नेगेटिव आ सकती है, क्या चांसेस है, सोच समझ के बोलना। चांसेस मतलब प्रोबेबिलिटी, बिल्कुल सही सर। थर्टी परसेंट चांसेस है कि हम प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर सकते हैं, एनपीवी नेगेटिव आ सकती है। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि भाई मैं प्रोजेक्ट तभी एक्सेप्ट करूंगा, ध्यान से सुनना, मैं प्रोजेक्ट तभी एक्सेप्ट करूंगा जब नेगेटिव एनपीवी आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो बीस परसेंट से कम रहेगी। अब सुनना मेरी कंडीशन क्या है इस क्वेश्चन में। वैसे तो अगर मुझे कुछ ना बोलूं तो मैं एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालूंगा और एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालकर मैं सीधा सीधा डिसीजन दे दूंगा। एक्सपेक्टेड एनपीवी पॉजिटिव आएगा तो एक्सेप्ट, एक्सपेक्टेड एनपीवी नेगेटिव आएगा तो रिजेक्ट। पर अब मैं यहां जो बोल रहा हूं उसके हिसाब से बताना मैं क्या बोल रहा हूं आपसे। मैंने कहा यार मैं प्रोजेक्ट को तभी एक्सेप्ट करूंगा जब नेगेटिव एनपीवी बीस परसेंट से भी कम रहेगा, मतलब नेगेटिव एनपीवी आने के चांसेस कम से कम रहे बस। यहां भी पॉजिटिव एनपीवी बहुत अच्छी बात है, यहां भी पॉजिटिव, पर नेगेटिव एनपीवी भी तो आ सकता है और इस बात के चांसेस यहां कितने प्रतिशत है, कितने परसेंटेज है, थर्टी। और मैं आपसे बोल रहा हूं मैं तभी एक्सेप्ट करूंगा जब चांसेस नेगेटिव नहीं आना चाहिए भैया, कम से कम चांसेस हो, और कितने बोले बीस परसेंट से कम चांसेस हो, लेकिन यहां कितना आ रहा है, नेगेटिव आ सकता है थर्टी परसेंट। अब बताओ मुझे प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मेरा एक्सेप्टेबल रिस्क जो है वो ट्वेंटी परसेंट है। आंसर चाहिए बस। मैं आपसे बस एक ही बात बोल रहा हूं, मैं प्रोजेक्ट तभी करूंगा जब नेगेटिव एनपीवी, ठीक है सर।
ये भाई साहब ने आईसीएआई का पागलपन ये है कि उन्होंने acceptable level of risk 20% यहां चिपकाया है, गलत चीज है, उसको इधर लिखना चाहिए। अच्छा सर, यस, बात समझने की कोशिश करो। मैंने कहा कि ये शब्द यहां लिखा ही नहीं होना चाहिए था, उसको यहां नीचे लिखा होना चाहिए था और क्लियर कट लैंग्वेज में लिखा होना चाहिए था। उन्होंने क्लियर कट लैंग्वेज में लिखा नहीं है, सिर्फ लिखा acceptable level of risk is 20%। अब एक बात बताओ, आम आदमी का तो दिमाग खराब हो जाएगा यार, ये सेंसिटिविटी के बीच में ये इधर कहां से डाल दिया और उसने यहां डाला, और वो भी लैंग्वेज क्लियर कट लिखा होना चाहिए ना, लैंग्वेज भी क्लियर कट नहीं लिखा। अच्छा है कि मैंने आपको बोला कि इस पर ध्यान मत देना, और अगर आप ध्यान दे देते, अगर मैं भी ध्यान दे देता तो मालूम है मैं क्या करता। मेरे मन में आया था एक बार, क्या आया था पता है यार, शायद ये बोल रहा होगा कि 20% से चेंज करना है, मुझे ऐसा लग गया था। Acceptable level of risk is 20%, तो मेरे मन में आया कि शायद ये बोल रहा होगा कि फर्स्ट वाला अप्रोच लगाना है सेंसिटिविटी में, और मालूम है हर चीज को कितने कितने परसेंट से चेंज करना है, 20% से चेंज करना है, मुझे ऐसा लगा था। हाँ बिल्कुल, और मेरे जैसे बहुत सारे बच्चे उनको भी ऐसा लग सकता है, ऐसा थोड़ी ना कि मुझे ही ऐसा लगे। एक्चुअल में वो इस पॉइंट के लिए बोल रहा था बस। तो सर आपको कैसे पता लगा? हाँ सॉल्यूशन देखा होगा ना यार, तभी तो। तो सीधी सी बात है भाई, मैं भी कोई ऐसा थोड़ी ना कि भगवान हूं, मुझे भी कैसे मालूम। एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ रिस्क का मतलब वो ये बताना चाह रहा है कि यार प्रोजेक्ट तभी एक्सेप्ट करोगे जब एनपीवी जो है मैं 20% तक एक्सेप्ट कर सकता हूं। तो करेगा हम? यस सर। सर एक बात है, हाँ इसने बोला है, यहां पढ़ो अच्छे से, calculate expected NPV of the project. अभी अभी सुन लो, मैं क्वेश्चन की मैं बहुत ज्यादा, अ, डीप में नहीं जाने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन बोला calculate expected NPV of the project, और ना जाने कैपिटल बजटिंग की हमने क्लास की है जमाने भर की, क्या हमको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना आता है? आता है, और सभी को आता है। और एक्सपेक्टेड एनपीवी कैसे निकालते हैं सर? सीधी सी बात है, expected NPV this into this, this into this, ऐसे तो निकालता है एक्सपेक्टेड एनपीवी। और एक्सपेक्टेड एनपीवी पॉजिटिव आता तो एक्सेप्ट कर लेते हैं। यस, हम कोई ऐसे ही निकालता, पर पता नहीं तो हम क्या करें सर, हम, हम दोनों ही काम कर रहे हैं। मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं सबसे पहले निकालने जा रहा हूं एक्सपेक्टेड एनपीवी, मांगा है तो हम निकालेंगे, ठीक है सर।
एक्सपेक्टेड एनपीवी में निकाल, हाँ निकाल के भी रिजेक्ट तो करना पड़ेगा नितिन, क्या करें मजबूर है। हालाँकि ये पॉजिटिव आएगा तो भी हम इधर ध्यान नहीं देंगे, क्वेश्चन फ्रेमिंग गलत है ना यार। और सर आप अपने हिसाब से चलाओगे कि मैं कभी भी अपने हिसाब से क्लास नहीं चलाऊँगा, क्वेश्चन मैं चलूँगा तो आईसीएआई के हिसाब से चलूँगा, भले ही वो गलत हो। हाँ जब टोटली इलॉजिकल लगेगा तो अलग बात है। Minus eight eight one eight eight into thirty percent plus one one two eight five double zero three percent plus two three four five one double eight into ten percent. हाँ यार क्या कर ले, तो चलो एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाले, छोड़ो कैलकुलेटर चलाओ, और कुछ तो रखा नहीं जिंदगी में। एक्सपेक्टेड एनपीवी एक बार बता दो, टाइम पास के लिए निकाल रहा हूँ, मैं जानता हूँ इसकी जरूरत नहीं है। ईशा का आंसर है eight eight five one six three, eight eight. किसी बच्चे का आंसर कहना है कि sir one lakh five seventy five thousand into thirty होगा, थर्टी नहीं यार, कंट्रीब्यूशन तो माइनस, हमको तो कंट्रीब्यूशन लेना है ना, ठीक है। अब Since acceptable risk is 20%, it means if chances of negative NPV is more than 20%, project should be rejected. This question, probability of negative NPV is 30%, hence project should be rejected. ये एक नई चीज डाला हुआ था क्वेश्चन में। <clears throat> हाँ, बात तो वही मैं बोल रहा हूँ ना भाई साहब कि यार एक्सपेक्टेड एनपीवी मांगा क्यों और हम निकालते भी नहीं। सुनो मेरी बात, तुमको कहना सर हमने सेल्स इनटू प्रोबेबिलिटी क्यों नहीं किया इस क्वेश्चन में, पॉइंट डी में। वैसे भी करके निकालते तो सीधा एक्सपेक्टेड एनपीवी आ जाता। बात सही बोल रहे हो शुभ। डिसीजन ट्री में मैं करवाऊँगा कि सर सीधा सेल्स इनटू प्रोबेबिलिटी कर लेते और जो एक्सपेक्टेड सेल्स आता उसको यहाँ पुट कर देते, एक्सपेक्टेड एनपीवी सीधा आ जाता, सीधा यही आ जाता, सीधा यही आ जाता। पर समस्या क्या है, क्योंकि मुझे ये निकालना था कि यार एनपीवी, ये एक्चुअली ये पॉइंट आपको पता नहीं, ये पॉइंट मुझे पता था कि मुझे इसकी जरूरत पड़ने वाली है, इसलिए मैंने अलग-अलग एनपीवी निकाला। अच्छा एक बात है, सुन लो, सुन लो बच्चों, क्लास या वैसे भी आखिरी क्वेश्चन है तो जरा ध्यान से सुनना मेरी बात, जो भी बोलूँगा ना बहुत सोच समझ के काम करो। अगर वो इस क्वेश्चन में ये बोलता कि एक्सपेक्टेड एनपीवी नहीं निकालना है, हाँ हर सिनारियो का मुझे आंसर लाना था तभी मैं बता पाता। अब, अब मेरी बात सुनो, अगर क्वेश्चन में ये लिखा रहा था कि आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी नहीं निकालना है, ठीक है जी नहीं निकालना है, और वो कहता कि बताओ नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, बस इतना ही क्वेश्चन रहता कि यार हमको नेगेटिव एनपीवी किसमें आ सकता है, तो मैं फिर बस यही निकालता। हाँ बोलो, अगर इसमें नेगेटिव आता दैट्स इट. क्या मुझे ये वापस निकालने की जरूरत थी इस सिनारियो में? नहीं सर, इसमें तो पॉजिटिव ऑलरेडी निकाल चुके हैं। जब इसमें पॉजिटिव निकाला है तो इसमें तो पॉजिटिव हो गई होगा। हाँ ना बोलो, हाँ सर, क्योंकि इसमें नेगेटिव निकलता, इसका तो मुझे निकालना ही पड़ता, और इसमें तो थर्टी परसेंट निकलता, सिर्फ पुअर में, सिर्फ पुअर का एनपीवी निकाल के छोड़ देता। हाँ सर बात सही है, इसका मैं नहीं निकालता क्योंकि दो लाख का तो ऑलरेडी पॉजिटिव है, और जब दो लाख का पॉजिटिव है तो दो पच्चीस का, two lakh twenty five thousand का भी पॉजिटिव आएगा। तो यार ये क्वेश्चन तो मेरा कब का हो गया होता अगर वो एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालने के लिए नहीं बोलता। टाइम पास करवाया है, जरूरत नहीं थी। ठीक है, खत्म क्वेश्चन। मतलब सर लास्ट वाले पॉइंट में ज्यादा टाइम लग गया। हाँ सर लास्ट वाला। अच्छा एक बात और, एक बात और, जब इतनी बात कर ही लिया तो एक बात और पूछ लेता हूँ। हाँ सर पूछिए। सर गया क्वेश्चन ये वाला। अगर क्वेश्चन में ये शब्द नहीं लिखा होता, अगर क्वेश्चन में ये शब्द नहीं लिखा होता, ठीक है सर, अगर क्वेश्चन में ये शब्द नहीं लिखा होता तो फिर पूछता कि बताओ ये प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना है कि रिजेक्ट, तो फिर आपका आंसर क्या होता? इसी क्वेश्चन की बात बता दो, आपका आंसर क्या होता? अगर एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ रिस्क नहीं लिखा रहता तो फिर आपका आंसर क्या होता? सर उसके बाद हम एक्सपेक्टेड एनपीवी के हिसाब से एक्सेप्ट कर लेते। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल सही। ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स आपके लिए होमवर्क है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स होमवर्क है। हाँ जी सबका सही है। हाँ निशांत, आप one lakh ninety five thousand के हिसाब से एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल सकते थे, बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स होमवर्क है, होमवर्क थर्टी सिक्स।
हाँ सर, सीए इंटर का क्वेश्चन है ये, पर सुनो ध्यान से, इसमें हमको क्या करना है, हमको एन-, हमें सबसे पहले तो एनपीवी निकालना हो जाएगा, हो जाएगा सर, मैं होमवर्क ही देने वाला हूँ इसको तो। और sir compute the impact on project NPV, आपको कितने परसेंट से चेंज करना है, 2.5% से एडवर्स हो जाएगा सर। सर इसको होमवर्क में करना है कि क्लास वर्क में डालना है, इसको, इसको होमवर्क कॉपी में डाल देना है, इसमें कुछ है ही नहीं है करने के लिए। 2.5% से चेंज करना है, प्रोजेक्ट के कॉस्ट को 2.5% से बढ़ा देना। सर लाइफ को कैसे बढ़ाएँगे, लाइफ में निकालना ही नहीं है, इसलिए उसने लाइफ में लास्ट में दिया, लाइफ में नहीं निकाला है उसने। सर ये क्वेश्चन है क्या, ये क्वेश्चन आपके इलस्ट्रेशन में डला हुआ है। हाँ, जो जो भी क्लास वर्क कॉपी में करवाना रहेगा मैं पक्का आपको बता दूँगा, ये होमवर्क में डाल देना, बिल्कुल सिंपल है। सिर्फ आपको इसमें सेंसिटिविटी करना, इसमें करना, इसमें करना, इसमें करना, इसमें करना, इसमें भी नहीं किया उसने तो प्लीज आप भी मत करना। तो सर क्या एग्जाम में बताएगा कि किस कौन कौन से फैक्टर में करना है? यस, ठीक है, इतने फैक्टर में आपको सेंसिटिविटी करना वो आप कर लोगे। होमवर्क है क्वेश्चन नंबर 36। सिनारियो एनालिसिस मैंने अभी स्टार्ट नहीं किया, पर मैं जानता हूँ ए, वैसे स्टार्ट भी करता, नाम भी लिखता सिनारियो एनालिसिस। अप्रोच कोई भी ले ले, क्या अप्रोच कोई भी नहीं ले सकते क्योंकि उसने यहाँ बोल दिया है कि 2.5% से चेंज करना है, इसलिए आपको फर्स्ट अप्रोच से ही करना पड़ेगा इस क्वेश्चन को। हाँ नितिन सही बोल रहे हो, आपको फर्स्ट अप्रोच से ही करना होगा। ठीक है, ठीक है सर, आगे बढ़े। मैं आपसे बोल रहा हूँ कि सिनेरियो एनालिसिस मैंने अभी कुछ करवाया नहीं हूँ, लिखवाना है, पर एक ही क्वेश्चन है और मैं जानता हूँ आप कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 43, क्योंकि इस पे मैं टाइम खराब नहीं करूंगा, एक बार डिस्कस कर लेते, मैं होमवर्क दूंगा। सिनेरियो एनालिसिस पे कुछ लिखवाया नहीं है, पर ये क्वेश्चन सिनेरियो एनालिसिस का और मैं जानता हूँ आप कर लोगे। फिर कल मैं लिखवाऊंगा, ये क्वेश्चन करवाऊंगा, नहीं तो हमारा टाइम बचेगा यार। और ऐसा भी नहीं है कि मैं भगा रहा हूँ, ये क्वेश्चन इतना आसान है कि आप कर लोगे। ठीक है सर, एक बार डिस्कस कर ले क्या? हाँ ये क्वेश्चन आया हुआ सीए इंटर का क्वेश्चन है, पर एक बार मैं डिस्कस कर लेता हूँ, नहीं बनेगा तो कल तो मैं डिस्कस करूंगा ही। ठीक है सर, डिस्कस कर तो लेते कि क्या है।
बोले प्रोजेक्ट ए है और उसमें कितना पैसा लग रहा है? फोर्टीन लाख लग रहा है। कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट हो गया, ठीक है। तीन कैश फ्लो है sir, worst case 450, 400, 700, most like में फोर फोर ये और बेस्ट में ये, अलग अलग scenario, scenario one, scenario two, scenario two, ठीक है सर। और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना लेना है? नाइन परसेंट। आपको एनपीवी निकालना इन ईच सिनारियो हो जाएगा। हाँ सर, ये पहला सिनारियो में एनपीवी निकालना है, दूसरे सिनेरियो में एनपीवी निकालना है, तीसरे सिनेरियो में एनपी, एनपीवी निकालना हो जाएगा सर, हो जाएगा। लेकिन अब क्या बोल रहा है, ये तो हो जाएगा अब, लेकिन इसके बाद वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। If X Y Z limited को पक्का मालूम है कि most likely result in first two years, तो फर्स्ट ईयर में बोले फाइव फाइव जीरो आएगा पक्का है, सेकेंड ईयर में फोर फाइव जीरो आएगा ये भी पक्का है। डिस्काउंटिंग डिवाइड से करना है तो हलवा क्वेश्चन है, डिवाइड से कर लेंगे भाई, क्या दिक्कत है। तो फर्स्ट ईयर का पक्का है, सेकेंड ईयर का पक्का है, पर अनसर्टन है थर्ड ईयर में। बोले थर्ड ईयर में कितना आएगा हमको नहीं मालूम। फिर बोलता नहीं आप ऐसा कर सकते हो थर्ड ईयर का बुरा से बुरा करके देख लो, बुरा से बुरा मतलब थर्ड ईयर का आप सेवन हंड्रेड लेकर, बस फर्स्ट ईयर का फाइव फाइव जीरो, सेकंड ईयर का फोर, थर्ड ईयर का सेवन हंड्रेड। सर कहना क्या चाहते हो? कहना चाहता हूं मैं होमवर्क। ठीक, तो सेंसिटिविटी एनालिसिस एक बार sensitivity analysis question number thirty one में फर्स्ट वाला रिवाइज करना है, करवाना है। फर्स्ट वाला कौन सा रिवाइज करवाना है? थर्टी। अच्छा इसकी बात कर रहे हो क्या? हाँ लास्ट टू एक। भाई बस मैं आपसे एक ही बात बोल रहा हूँ, बड़ी सिंपल सी बात है कि आईआरआर कितना दिया है इसमें पार्ट नंबर वन में। दो चीजें हैं इसमें, अगर इस क्वेश्चन की मैं बात करूं कि दो चीजें हैं, इसका सेंसिटिविटी दिया है, आईआरआर का सेंसिटिविटी दिया है और फिक्स कॉस्ट का सेंसिटिविटी दिया है, बस दो चीजें हैं। ये दो चीजों की वजह से क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, बाकी क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं कहूं आईआरआर का सेंसिटिविटी दिया साठ परसेंट।
आईआरआर कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी, कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी होता क्या था सर? हम कॉस्ट ऑफ कैपिटल को कितने परसेंट से बढ़ाए कि एनपीवी जीरो हो जाए? तो सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल को कितने परसेंटेज से बढ़ाए, मतलब 16% आ जाए, और वो बोल रहा है कि आपको बढ़ाना है 60% से। तो सर कॉस्ट ऑफ कैपिटल को कितने परसेंट से बढ़ाएँ, तो यहाँ वन प्लस आर भी कर सकते हो या फिर आप कैसे करते हो जो भी करो। मैं कह रहा हूँ मान लो कॉस्ट ऑफ कैपिटल एक्स और उसको बढ़ाना है, ठीक है sir, plus x into sixty percent, तो आंसर कितना आना चाहिए? 16% आना चाहिए। आप कैसे भी कर लो। सर नेक्स्ट चैप्टर कौन सा है? अमित का कहना है, सुनो सर अमित, अभी हमारा हमको टाइम लगेगा, इसलिए टाइम लगेगा क्योंकि अभी हमारे पास एक रिप्लेसमेंट डिसीजन है। हाँ जी, सोलह सिक्सटीन परसेंट सही है। टेस्ट होगा कैपिटल बजटिंग का। मैं मान के चल रहा हूं कि आप फेस टू फेस बैठे हो मेरे सामने, मैं टेस्ट लूंगा और मैं ही चेक करूंगा, और जितने मैं नाम ले रहा हूं ना, मैं देखूं आप लोगों का टेस्ट पेपर देते हो कि नहीं देते हो टेस्ट। और दूसरा क्या चेक करना है, आज नहीं हो पाएगा कल होगा जूम में। एक तो मैं आपका टेस्ट लूंगा और दूसरा क्योंकि मैं नाम ले रहा हूं तो मुझे मालूम है कि किसका टेस्ट पेपर कैसा होगा, और टेस्ट देते हो कि नहीं देते हो ये भी चेक करूंगा, और चेक भी करूंगा कि लिखते क्या हो। सबसे बड़ी बात है, यहां तो बहुत बातें होती है, टेस्ट में सही मजा आएगा। तो हर चैप्टर का फुल रिवीजन होगा। मैं जानता हूं कि यार आ, अगर कैपिटल बजटिंग हमारा 20-25 घंटे का लेक्चर होगा तो 25 घंटे आप रिवीजन नहीं कर पाओगे, रिवीजन मैं करवाऊंगा, वो मेरी जिम्मेदारी। हालांकि उसका रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा, वो लाइव रिवीजन नहीं हो पाएगा। ठीक है, आंसर शीट अपलोड कैसे होगा वो सारी चीजें, सारा प्रोसेस मैं बताऊंगा, मेरा स्टाफ है वो देख लेगा, सारी चीजें बताएगा आपको कि कैसे करना। हर चैप्टर का रिवीजन होगा, हर चैप्टर का, ठीक। चलो जी, तो आज की क्लास मैं ओवर कर रहा हूं यहाँ, और कल मिलते हैं सिनेरियो एनालिसिस और सेंसिटिविटी एनालिसिस के मैटर पे हमको थोड़ी बहुत दो चार चीजें लिखनी है, वो लिख लेंगे। और उसके अलावा आ, कल हम शायद डिसीजन ट्री स्टार्ट करेंगे, तो कल की क्लास भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कल डिसीजन ट्री स्टार्ट होगा, कल और परसों डिसीजन, मतलब इस वीक में हमारा कैपिटल बजटिंग, और इस वीक में तो कल तो सैटरडे है, नेक्स्ट दो तीन क्लासेस में हमारा आ, तीन क्लासेस रिप्लेसमेंट में टाइम लगेगा, नेक्स्ट वीक खत्म हो जाएगा कैसे भी करके। सर कैपिटल बजटिंग में इतना टाइम क्यों लगा? टाइम इसलिए लगा क्योंकि बीच में हमारी क्लासेस थोड़ी थोड़ी छूटी भी थी, डेढ़ डेढ़ घंटे की क्लास होती, अब फ्लो बना है, अब मजा आएगा। ठीक है, thank you so much, bye bye, good night. सुबह शिफ्ट नहीं हो पा रही है क्लासेस, शाम को ही रखना होगा हमको, इस मैटर पे बात कर लेंगे हम। Thank you so much, bye bye, good night.